गुड मॉर्निंग कमांडोज, कैसे हैं आप सब लोग? तो मुझे मालूम है सुबह सुबह उठकर लेक्चर देखना कई बार जो है थोड़ा सा ऐसा लगता है कि सर बहुत ज़्यादा मेहनत करवा रहे हैं, पर मैंने पहले भी आपसे बेटा कहा है कि थोड़ा सा जो है वो शेड्यूल को चेंज इसलिए करना पड़ा हमें क्योंकि हम चाहते हैं कि दिन में आप मॉक टेस्ट के लिए थोड़ा सा रिवाइज कर सकें। और कई बच्चों ने बोला सर आपने दो हमारे लगातार सैटरडे और संडे का फुल सिलेबस मॉक टेस्ट क्यों ले रहे हैं, आप चैप्टर वाइज क्यों नहीं ले रहे हैं? तो बेटा चैप्टर वाइज हम लोगों ने बहुत सारे टेस्ट लगाए हुए ऑलरेडी, और जो कॉन्कर सीरीज के आपके डीपीएस है वो पूरा एक दिन है, आप मंडे से लेकर जो है थर्सडे तक आप जो है वो पूरा चैप्टर फिजिक्स का एक चैप्टर, केमिस्ट्री का एक चैप्टर, बायोलॉजी में एक या दो चैप्टर आप रिवाइज करते हैं और उनके डीपीएस आप सॉल्व करते हैं। कुछ नए क्वेश्चन होते हैं उसमें और कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का कलेक्शन वहां पर होता है, ठीक है ना। तो हम बेटा ऑलरेडी जितना मेहनत करना हम कर रहे हैं उसमें हम, तो हमारा फोकस है कि हम प्रॉपरली चीजों को रिवाइज करें हम और एग्जाम में हम अच्छा करके आए। और हमको चूंकि धीमे धीमे हम एग्जाम तक पहुंच रहे, इसलिए हर वीक दो मॉक टेस्ट दीजिए, एक ऑनलाइन एक ऑफलाइन। हम चाहें तो दोनों ऑनलाइन कर सकते हैं, लेकिन हम एक ऑफलाइन जानबूझकर आपको देते हैं ताकि आप जो है वो इस बात को समझ जाएं कि आपको ओएमआर शीट भरना है, क्योंकि आप जब एग्जाम दे रहे होते हैं वहां पे आपको एग्जाम, और देखिए मतलब जब आप ऑफलाइन मॉक टेस्ट सॉल्व करते हैं बेटा, that is much more important than online mock test right now, क्योंकि आपको बकायदा दो बजे का जो टाइम है वो टाइम पे आपको, आपको करना है, आपको सारे जो गोले हैं ओएमआर शीट के वो प्रॉपर भरना है आपको, ठीक है। तो हर चीज का ध्यान रखा कीजिए, टाइम को प्रॉपर मैनेज किया कीजिए, ठीक है ना, ताकि मेन एग्जाम में दिक्कत ना हो आपको, ठीक है बेटा। तो ट्रेनिंग का हिस्सा तो अलग अलग लेवल में बात किया, जब आप पढ़ रहे थे शुरू में तब हम अलग अलग, अलग तरह के टेस्ट ले रहे थे आपके, क्रैश कोर्स में अलग प्रकार टेस्ट हुए आपके, अभी पूरा फोकस है सिर्फ और सिर्फ रिवीजन पे, ठीक है। तो बिल्कुल भी समय खराब नहीं करते हम। और अब आप में से कई बच्चों के दिमाग में आएगा कि सर आपने हमको इवोल्यूशन की बजाय आप कोई दूसरा चैप्टर भी तो आप ले सकते थे, तो आपने हमको आज, आज के लेक्चर में मैं केवल और केवल जो है वो human evolution के ऊपर बात करूंगा। अब, अब क्वेश्चन ये उठता है बेटा कि वाई के यानी मैं क्यों ऐसा करूंगा, मैं ऐसा इसलिए करूंगा क्योंकि मुझे मालूम है कि हर साल एवरी ईयर के यदि इस पोर्शन में हम बात करें बेटा तो जो human evolution है ऐसा कभी नहीं हुआ है बेटा कि जहां इस पोर्शन से एग्जाम में क्वेश्चन ना आया हो, ठीक है। हर साल आपके वन से लेके थ्री, वन टू थ्री क्वेश्चन हमको देखने मिलते हैं और एक या दो क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत महत्व रखाता है बेटा, इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है ना। तो थोड़ा सा एक बार हम और ये पोर्शन थोड़ा याद रखने में ट्रिकी होता तो एक बार हम देख लेते हैं इसको, ठीक है ना। कुछ ऐसी जानकारी है जो एग्जाम में आ सकती है उनको भी एक बार बेटा हम यहां पर देख लेते हैं, क्लियर। चलिए तो आ, तो इसका मतलब बेटा ये है कि हम यहां पर बात करते हैं, हम देख रहे हैं क्या देख रहे हैं हम, हम देख रहे हैं डिफरेंट टाइप के। अब देखो सबसे, अब यहां पर जो मैं दिखा रहा हूं स्क्रीन पर ये अभी आपको याद नहीं रखना कि जो मैं बताऊंगा आगे हम बात करेंगे उस पर बात कर, उसे याद रखना है आपको। कारण ये कि हमारे एनसीईआरटी में जिस क्रम में दे रखा है, जिस टाइम फ्रेम में दे रखा है, वही टाइम फ्रेम वही क्रम हमें याद रखना है, क्योंकि ये ऐसा पोर्शन है जहां पर आप जितनी किताबें पढ़ेंगे यानी जितनी सारी बुक्स आप पढ़ेंगे उतना अधिक यहां पर जो है वो कंफ्यूजन है।
मैंने तो यूपीएससी के समय में जो है वो, आ, एंथ्रोपोलॉजी मेरा सब्जेक्ट था, वहां पर मुझे पूरा का पूरा मानव का human evolution पढ़ना पड़ा, मुझे ह्यूमन कल्चर के बारे में मुझे पढ़ना पड़ा, तो वो बहुत सारा पढ़ा है। तो मैं कहता हूं वो सारे आंकड़े जो मैंने पढ़ा अपने यूपीएससी के समय, वो यहां पर मैल ही नहीं खाते एनसीईआरटी से वो, ठीक है। एनसीईआरटी ने कुछ ऐसा लिखा बिल्कुल वेग टाइप का, रफ टाइप का लिखा उन्होंने के। लेकिन पहले तो हम क्या करेंगे, एनसीईआरटी के सारे पॉइंट देखते हैं और साथ में कुछ एडिशनल चीजें जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ जरूरी उनको भी हम ऐड करते हुए चलेंगे, ठीक है ना बेटा। चलिए, है ना। तो मतलब आज का लेक्चर जो है वो आपके एग्जाम में दो क्वेश्चन, एक से तीन क्वेश्चन जनरली होता है, तो दो क्वेश्चन समझ लीजिए आपके इस पोर्शन से आने हैं, तो उसको हम यहां पर कवर करने जा रहे हैं, ठीक है ना, क्लियर। चल, तो इसमें सबसे पहले हम बात क्या करते हैं, सबसे पहले मैं कहता हूं आपसे कि आपको मैं कुछ प्रश्न दिया हूं, इनके उत्तर बताइए मुझे। चलिए, आपको बताना है कि टर्म होमो सेपियंस किसने दिया था। This is question for, this is question for you के, ये आपके लिए जो है वो एक प्रश्न के, यानी क्वेश्चन नंबर वन आपका ये है कि आपको बताना है कि टर्म होमो सेपियंस किसने दिया था, फटाफट। और हाँ, एक बात और क्लियर कर दूं, कल के उसमें आपने कल जो मैंने पूछा था आपसे क्वेश्चन क्लास में कि 1953 तो डबल स्ट्रैंड डीएनए का मॉडल दिया वाटसन क्रिक ने, 1962 में उसके लिए नोबेल प्राइज मिला उनको। परफेक्टली ऑल राइट, आप सारे बच्चे बहुत अच्छे हैं बेटा, बहुत बढ़िया पढ़ते हैं आप सारे बच्चे के, और आप अच्छा भी कर रहे हैं आपके, तो मैं, मुझे पूरी उम्मीद है कि एग्जाम में फोड़ के आएंगे के। इस बार बेटा कोई कसर मत छोड़ना एग्जाम, मतलब मैं आप, मतलब मैं आपसे जो है वो बहुत प्रेम करता हूं, तो प्रेम से भी कह रहा हूं, ठीक है, है ना, और रिक्वेस्ट भी कर रहा हूं कि एग्जाम में अच्छा करके आना यार, है ना, ठीक है। चलो, तो अभी क्या बात करें, तो आप दूसरा क्वेश्चन ये है कि who was the author of man's place in nature book के, इसका आंसर बताइए के, ठीक है। आपके सामने कुछ क्वेश्चन है बेटा, है ना, and who was the author of book descent of man के, इन तीनों, तीनों प्रश्नों के उत्तर कीजिए फटाफट, आंसर चाहिए मेरे को। होमो सेपियंस जो है वो, टर्म होमो सेपियंस किसने दिया, man's place in nature and, and the descent of man book के लेखक कौन थे, ठीक है, who was the author of these books, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसमें हम देखिए। अब आपके सामने क्या दिखाई पड़ रहा है बेटा, आपके सामने दिखाई पड़ रहे हैं डिफरेंट टाइप के, आप देख रहे हैं सर हम तो आ, मतलब अब देखो इसमें भी दो कैटेगरी, इसमें भी ध्यान से देखोगे आप इसमें तो इसमें भी आपको जो है वो दो कैटेगरी देखने मिलेंगे बेटा। एक होते हैं प्रोसीमियंस, एक होते हैं प्रोसीमियंस, ठीक है ना, और एक होते हैं सीमियंस, ठीक है, प्रोसीमियंस एंड सीमियंस के। सीमियंस का मतलब क्या होता है बेटा, मंकी लाइक। सीमियंस का मतलब क्या होता है, सीमियंस का मतलब होता है मंकी लाइक। सीमियंस का मतलब क्या होता है, मंकी लाइक। सीमियंस का मतलब होता है मंकी के समान दिखने वाले, ठीक है। प्रोसीमियन उनसे पहले वाले, जैसे हम बात करते हैं बेटा जो आ, लीमर की बात करें, हम लीमर की बात जिसे हम कहते हैं, आप हम बात करें बेटा यहाँ पे हम जो है वो लीमर की बात करें, मान लो हमने कहा आपसे ठीक है, लीमर की बात करें हम, ठीक है, लॉरिसेस की बात करें हम, ठीक है, हम टॉर्सियर्स की बात करें हम के, तो ये सब के सब किसमें आते हैं, प्रोसीमियंस में आते हैं, ठीक है, ये प्रोसीमियंस में आते हैं। तो थोड़ा ध्यान रखना बेटा कि आ, हमें पता होना चाहिए कि अब ये क्या होते हैं लीमर, लॉरिसेस और जो है वो टॉर्सियर्स। चलो देख लेते हैं यहाँ पे हम के, तो हम क्या देख रहे हैं बेटा, सबसे पहले हमें दिखाई पड़ रहा है जो है, सबसे पहले, सबसे पहले हम देख रहे हैं कि हमें दिखाई पड़ रहा है बेटा ये, ठीक है, लीमर, ठीक है, लीमर, लॉरिसेस एंड टॉर्चर्स, टॉर्चर, ये प्रोसीमियंस है, लीमर, लॉरिसेस, टॉर्चर। अब देखो क्या है, थोड़ा सा ये आउटर है, एनसीईआरटी से बाहर निकल के हम थोड़ा सा बात कर रहे हैं बेटा हमके, तो याद रखना बेटा कि जो लीमर है, लीमर जो है ना, ये कहां मिलते हैं, लीमर मिलते हैं हमें आइलैंड्स ऑफ मेडागास्कर के, ये हमको मिलते हैं कहां पर, मेडागास्कर में मिलते हैं हमको के, एंड ये मेडागास्कर के आइलैंड्स में हमको देखने मिलते हैं, केवल वहीं, उसके अलावा कहीं और प्रेजेंट नहीं के। लीमर जो है वो कहां प्रेजेंट है बेटा, ये मेडागास्कर आइलैंड में प्रेजेंट है, उसके अलावा कहीं और देखने नहीं मिलता। मेडागास्कर आइलैंड का अफ्रीका, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट के पास में है के। फिर हम बात करते हैं बेटा लॉरिसेस की, तो ये अफ्रीका, अफ्रीका और साउथ ईस्ट एशिया में देखने मिलते हैं, ये हमको Africa and South East Asia में हमको ये देखने मिलते हैं हमको ये, ठीक है बेटा, है ना, साउथ ईस्ट एशिया में हमको ये देखने मिलते हैं। फिर हम टॉर्सियर्स की यदि हम बात करते हैं, हम यदि हम जो है वो टॉर्सियर्स की बात करते हैं तो टॉर्सियर्स हमको कहां देखने मिलते हैं, टॉर्सियर्स हमको देखने मिलते हैं इंडोनेशिया के फॉरेस्ट में, के इंडोनेशियन, इंडोनेशियन फॉरेस्ट में हमको ये देखने मिलते हैं, ठीक है, इंडोनेशियन फॉरेस्ट में हमको ये देखने मिलते हैं, ठीक है। तो अब ये क्यों बताया, आप बोलोगे सर ये क्यों बताया, दिस से मैंने आपको ये, ये इसलिए बताया है कि ये भले ही हम human evolution का पोर्शन पढ़ रहे हैं हम, पर मैंने आपको बेटा इसलिए बताया क्योंकि मैं जो है आपको जो है बायोडाइवर्सिटी वाले हिस्से को बताने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। यहां पर मैंने बायोडाइवर्सिटी वाले हिस्से को यहां पे कनेक्ट कर दिया मैंने, ठीक है, क्योंकि यहां पर जो मेडागास्कर मिल रहा है वो एंडेमिक है, वो क्या है बेटा, वो एंडेमिक है, केवल वहीं मिलता है, कहीं और नहीं मिलता है, ठीक है ना। ये एंडेमिक स्पीसीज है जो केवल वहीं मिलती है, कहीं और हमको नहीं मिलता है, ठीक है। टॉर्सस केवल हमको इंडोनेशिया के फॉरेस्ट में देखने मिलते हैं, तो they are endemic in the Indonesian forest के। थोड़ा सा जो है वो विजन बढ़ा करके हम बात करते हैं यहाँ पे, ठीक है, क्लियर। तो ये तो बात की हमने किसके बारे में, हमने ये बात की प्रोसीमियंस के बारे में हमने यहां पर बात की, ठीक है। चलिए अब आपने चूंकि उत्तर दे दिया होगा तो मैं आपको बता देता हूं आंसर की जो होमोसेपियंस टर्म जो है कैरोलस लीनियस ने दिया, के लीनियस ने होमोसेपियंस टर्म का उन्होंने इस्तेमाल किया के, और book man's place in nature book को लिखा था टी एच हक्सले के, हक्सले की बुक है टी एच हक्सले, आप चेक कर लेना आपके आंसर बेटा, ठीक है ना। हक्सले की बुक क्या है, वो है मेंस प्लेस इन नेचर। और डिसेंट ऑफ मैन बुक किसने लिखी थी, our famous Charles Darwin. Darwin मैंने पढ़ा है पूरा, बहुत बढ़िया बुक है, ठीक है, डार्विन ने इसको लिखा, ठीक है। लेकिन मैं बता रहा हूं बेटा मैं कि जब आपका एग्जाम हो जाए ना, मेरी बात सुनिएगा जान के, जब आपका एग्जाम हो जाएगा, आप जो है वो थर्टीन ऑफ सितंबर को एग्जाम में फोड़ के आएंगे, आप सिलेक्ट हो जाएंगे ना, तो मेरे कहने पर एक किताब जरूर पढ़िएगा, रखिएगा, बड़ी मोटी सी बुक है वो, थोड़ा वक्त लगेगा पढ़ने में उसको, आप उसको पढ़ने में आपको, हाँ, वो बुक है सैपियंस, फैंटास्टिक बुक है, मतलब आप मतलब साइंस के स्टूडेंट हैं, आपने जो है वो कभी इतनी अच्छी बुक नहीं पढ़ी होगी, मैं आपसे कह रहा हूं, उसका नाम है सैपियंस, ठीक है, Sapiens, best book, best ever book, ठीक है ना। चलिए अब लौट के आते हैं अपने मुद्दे पर, वापस से बात करते हैं बेटा, है ना। अब आ, ऐसा कहते हैं बेटा कि जो है वो सबसे ने जो यदि हम मंकीज की बात करें हम, तो हम कहते हैं कि सबसे हमें पता है कि सीमियंस मतलब monkey like, monkey like animal जो है, वहां से हम मानते हैं कि human evolution की शुरुआत वहां से हुआ के। तो सबसे ने हम कहते हैं कि जो है आ, सबसे ओल्डेस्ट मंकी का फॉसिल क्या है, वो है ओलिगोपिथेकस, ठीक है ना। वो क्या है बेटा, वो है Oligopithecus, Oligopithecus, it is the oldest monkey fossil, क्या यानी सबसे प्राचीनतम फॉसिल किसी मंकी का मिलता है हमको तो वह है फॉसिल मंकी जो ओलिगोपिथेकस के। ऐसा माना जाता है कि जो भी आपके ओल्ड वर्ल्ड मंकी है, न्यू वर्ल्ड मंकी, सबका पूर्वज ये वाला मंकी रहा है, ओलिगोपिथेकस, ये सबका पूर्वज रहा है। तो याद रखिएगा बेटा, क्योंकि हमने अपने रेगुलर क्लास में हमने पूरी तरीके से एनसीईआरटी पर बेस्ट चीजों को डिटेल में देखा था, हमने थोड़ा सा मैं अभी आपको यहाँ पे आउट ऑफ the box बताने की कोशिश कर रहा हूं रेंज ऑफ क्वेश्चन को कवर करने के लिए। तो Oligopithecus is the fossil monkey जो ओल्ड वर्ल्ड मंकी और न्यू वर्ल्ड मंकी दोनों का, दोनों का जो क्या था, दोनों का जो है वो एंसेस्टर रहा है पहले, ठीक है ना, ठीक है। अब कोई पूछता है आपसे, चलिए अब हम थोड़ा आगे बढ़ते हैं इसमें, ठीक। तो अब देखो प्राइमेट्स के, अब प्राइमेट्स से हम समझते हैं ना, प्राइमेट मतलब इसमें एप्स सब शामिल है इसके अंदर, क्या प्राइमेट्स के, प्राइमेट में क्या होता है बेटा, प्राइमेट के बारे में हमको एक बात पता है, प्राइमेट में हमको क्या देखने मिलता है, प्राइमेट्स में हमको जो है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल देखने मिलता है। प्राइमेट्स में क्या देखने मिलता है हमको, प्राइमेट्स में हमको जो है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल देखने मिलता है। याद है ना, ह्यूमन रिप्रोडक्शन में पढ़ा था हमने, है ना, किसमें ऐप हुए, मंकी हुए और ह्यूमंस में हमको उनको हम प्राइमेट्स में शामिल करते हैं। के तो यदि कोई पूछता है आपसे कि कितने हैं मॉडर्न डे एप्स के, मॉडर्न डे एप्स को, मॉडर्न डे ने आधुनिक कपि को के यदि हम कहते हैं मॉडर्न डे एप कपि को आप कितने टाइप में बांटते हैं, तो देर आर फोर टाइप। क्या होते हैं बेटा, चार टाइप के। यानी आधुनिक कपि को, मॉडर्न डे ऐप को आप कितने टाइप में बांटते हैं, तो वो चार टाइप होते हैं बेटा। क्या क्या होते हैं, गिब्बन, ओरंगुटान, चिंपैंजी और गोरिल्ला के। क्या क्या होते हैं बेटा, ये ये होते हैं, ये होते हैं गिब्बन, ठीक है, ओरंगुटान, ठीक है, gibbon, orangutan, gorilla and chimpanzee, ठीक है, ठीक। इन सभी में, इन सभी में यदि कोई पूछता है आपसे कि इन सभी में सबसे इंटेलिजेंट, सबसे इंटेलिजेंट ऐप क्या कौन है, तो वह है गोरिल्ला, ठीक है, सबसे इंटेलिजेंट ऐप है गोरिल्ला, ठीक है। और ह्यूमन का सबसे निकट कौन है, वो है चिंपैंजी। ह्यूमन का सबसे निकट कौन है, चिंपैंजी, याद रखिएगा, ठीक है, ठीक। केवल मैं कभी-कभी क्या होता है ऐसे ऐसे जो है वो out of the box question examiner पूछ लेता है, इसलिए हमको तैयार रहना चाहिए इस क्वेश्चन के लिए बेटा, ठीक है ना, क्लियर। चलिए अब यहां पर कुछ पॉइंट हमारे सामने आ रहे हैं बेटा। जैसे मैंने आपसे कहा कि प्राइमेट, हमने आपसे कहा कि जो है वो प्राइमेट कब इवॉल्व किए, primate evolve 80 to 100 million years ago, ठीक है ना। प्रेजेंटली लीमर केवल मेडागास्कर में मिलते हैं हमको, लॉरिसेस हमको जो है अफ्रीका और साउथ ईस्ट एशिया में मिलते हैं हमको, टॉर्सर हमको इंडोनेशिया फॉरेस्ट में मिलते हैं, ठीक है। लीमर, लॉरिस, टॉर्सर को हमने प्रोसीमियन कहा, अभी मैंने बताया था आपको, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है, आई बात समझ में बेटा। चलिए अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि अभी इतने मैंने कहा ना कि ऐप को चार कैटेगरी में हमने यहां पर बांटा हुआ है बेटा, के अब आपका काम क्या है, मैं आपको एक होमवर्क दे रहा हूं, आपको उसको सॉल्व करने के। जो मैंने आपको four type of ape, four type of ape बताए हैं आपको, मैंने कपी बताए चार प्रकार के, मतलब गिब्बन, ओरंगुटान, गोरिल्ला और चिंपैंजी। आपको सबका साइंटिफिक नेम, सबका साइंटिफिक नेम कमेंट में लिख भेजना है, ठीक है ना। मैं चेक करूंगा, है ना, ठीक है, मुझे सबके साइंटिफिक नेम चाहिए। गिब्बन का साइंटिफिक नेम क्या है, ठीक है, ओरंगुटान का साइंटिफिक नेम क्या है, गोरिल्ला का साइंटिफिक नेम क्या है और चिंपैंजी का साइंटिफिक नेम क्या है, ये आप मुझे बतलाएंगे। क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं हम। अब हम क्या देख रहे हैं बेटा, हमारे सामने स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहा है कि हम देख रहे हैं कि ये क्या है बेटा, ये हम बात कर रहे हैं कि सबसे इनिशियल, यानी सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं तो हम क्या बोलते हैं बेटा, सबसे पहले हम देखते हैं किसको, हम देखते हैं कि जो हमारा एनसीईआरटी, एनसीईआरटी में जो शुरुआत किया उन्होंने, किससे शुरुआत किया एनसीईआरटी में उन्होंने शुरुआत किया हुआ उन्होंने ड्रायोपिथेकस से। किससे? ड्रायोपिथेकस, ठीक है ना। यहां से कहानी शुरू की है एनसीईआरटी। एक्चुअली में ये कहानी बहुत आगे से शुरू होती है ना, यदि हम इसको human evolution को बिल्कुल सही तरीके से पढ़े हम तो ये कहानी बहुत आगे शुरू होती है। कि छोटे से एक जो है ट्री शूज से कहानी शुरू होती है, चूहे के समान एक जीव से कहानी शुरू होती है, लेकिन हम उतना डिटेल में कहानी को लेकर नहीं जाएंगे यहाँ पे, अभी हम एनसीईआरटी पर फोकस करते हुए बात करेंगे। तो ड्रायोपिथेकस से कहानी शुरू होती है, ड्रायोपिथेकस, then हम बात करते हैं किसकी, हम बात करते हैं रामापिथेकस, ठीक है ना, रामा पिथेकस, ठीक है ना। और दोनों के टाइम फ्रेम की बात करेंगे तो आपके एनसीईआरटी में लिखा हुआ है बेटा कि तकरीबन उन्होंने एनसीईआरटी में उन्होंने कॉमनली लिखा है, एनसीईआरटी में उन्होंने कॉमनली लिखा हुआ है कि 15 मिलियन इयर्स अगो, 15 मिलियन इयर्स एगो, ऐसा एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। मैंने कहा था ना बेटा वीवाई मतलब बिलियन इयर्स एगो, एमवाईए मतलब मिलियन इयर्स एगो के। तो अब ध्यान से बात सुना के ड्रायोपिथेकस का जो टाइम पीरियड है वो है, ड्रायोपिथेकस का जो टाइम पीरियड है इसका वो है 20 से लेकर 25 मिलियन इयर्स एगो, ठीक है। रामापिथेकस का है 15 मिलियन ईयर एगो, ठीक है। दिमाग में रखना, कभी मान लो इतना रिफाइंड ऑप्शन आ जाए आपके सामने तो you should able, you should be able to answer, कि आपको आंसर आना चाहिए करके। तो ड्रायोपिथेकस जो है, ड्रायोपिथेकस का बेटा क्या टाइम फ्रेम है, 20 से 25 मिलियन ईयर्स अगो, और रामापिथेकस का है 15 मिलियन ईयर्स एगो, ठीक है। अब खास बात यह बेटा, खास बात यह है कि जो, आ, जो, जो ड्रायोपिथेकस है, के जो ड्रायोपिथेकस है, they are, ये ड्रायोपिथेकस है, they are more ape like, ये अधिक जो है वो एप या कपी के समान होते हैं। Ramapithecus are more human like, Ramapithecus जो है वो मोर ह्यूमन लाइक होते हैं। मतलब ऐसा होने में भी तकरीबन 10 मिलियन ईयर्स का गैप था कि 20 से 15 मिलियन, 20 से 25 मिलियन ईयर्स एगो जो है वो, आ, आपके ड्रायोपिथेकस थे, उसके बाद फिर रामापिथेकस बने के। तो ये, ये मैं आपको टाइम गैप क्यों बतलाया, ताकि आप कंफ्यूज ना करें एग्जाम में, आपको पता होना चाहिए किसके बाद कौन आया। के तो सबसे पहले ड्रायोपिथेकस आया, तो हम वो सीक्वेंस को बनाते हुए चलेंगे। सबसे पहले ड्रायोपिथेकस आया, उसके बाद क्या आया, उसके बाद जो है वो रामापिथेकस आया बेटा, ठीक है। और ये इनिशियली मैं आपको बत-, बता रहा हूं बेटा, क्योंकि थोड़ा सा हम क्या कर रहे हैं कि अभी आप बिल्कुल फ्री, अपना दिमाग फ्री रखिए कोई जो है, और जो बता रहा हूं समझने की कोशिश कीजिए। तो मैंने क्या बताया, टाइम फ्रेम बताया आपको यहाँ पे, ठीक है। अब ये हम देख रहे हैं ड्रायोपिथेकस, अब आगे बढ़ते देखिए, अब Dryopithecus life arises in arc जो है, अब देखो life arises in Archaeozoic era और प्रीकैम्ब्रियन एरा में लाइफ अराइज किया, ठीक है ना, क्लियर, ठीक। उसके बहुत सालों बाद जो है तकरीबन हम कहते हैं कि आज से, आज से हम कहते हैं कि, अ, twenty five and twenty five million years ago जो है वो हमको जो है वो ड्रायोपिथेकस देखने मिले, और ये हमको एप के समान अधिक दिखाई पड़े के ड्रायोपिथेकस को हम ऐसा मानते हैं कि ये, ये, ये जो है they are the common ancestor of ape and the man, ऐसा भी कहा जाता है। And this is a another new MCQ, ये एक एमसीक्यू बन के एग्जाम में बेटा आ सकता है, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक है, ठीक। एंड यहां से दिशाओं, दो दिशाओं में डेवलप, एक तो मॉडर्न डे ऐप बन गए और दूसरा मैन बन गए, ठीक है। तो इनको कॉमन एंसेस्टर मानते हैं ऐप और मैन के बीच में, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है। इस पॉइंट का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है फिलहाल, है ना, बाई मिस्टेक आ गया पॉइंट, छोड़ देते हैं इसको, हम दिमाग में रख लेते हैं भले, ठीक है। चलिए, तो एक तो हमने ये बात किया इसके बारे में, है ना, ठीक। फिर आप देख रहे हैं कि आप अब देखो इंटरेस्टिंग बात है कि हम ड्रायोपिथेकस के बाद हम बात करते हैं, हम क्या कहते हैं बेटा, जैसे हमने कहा उसके बाद आए रामापिथेकस आए, तो आप देख रहे हैं रामापिथेकस स्पेसिमेन जो उनके मालूम चलता है कि इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है वो अपनी डाइट में, इनकी जो डाइट थी उसमें उन्होंने सीड को शामिल किया है, इन्होंने नट को शामिल किया इन्होंने, ग्रासेस के that indicate a shift from softer forest fruit and vegetable relied upon the apes, ठीक है। अब देखो सिंपल सी बात है कि रा, कि रामापिथेकस ने क्या पाया, पाया उन्होंने कि जो फल है कि पहले के जो आ, पहले ड्रायोपिथेकस था वो कंप्लीटली, कंप्लीटली वो डिपेंडेंट किस पे था, वो डिपेंडेंट था फॉरेस्ट फ्रूट पर के, एंड ड्रायोपिथेकस जो है वो फॉरेस्ट फ्रूट पर डिपेंडेंट था। छोटी छोटी बातें बता रहा हूं बेटा मैं आपको, कभी कभी एग्जामिनर ऐसी चीजें पूछ लेता है, तो मैं थोड़ा सा, मैंने आपसे कहा ना कि मैं आपको रेगुलर बैच में सब चीजें जो एज पर सिस्टमेटिक तरीके से बतला चुका हूं। कॉन्कर सीरीज में हमारा सोचने का थोड़ा दृष्टिकोण चेंज कर रहे हैं, थोड़ा सा हम अलग प्रकार से चीजों को हम समझ रहे हैं ताकि जो हिडन इंफॉर्मेशन है उसको भी हम रिवील कर सके। तो मैंने क्या कहा आपसे कि फॉरेस्ट फ्रूट पर डिपेंडेंट थे कौन, जो ऐप होते हैं के बेसिकली हमने कहा ड्रायोपिथेकस उस पर डिपेंडेंट थे। अब फूड की कमी होने लगी तो नए सोर्स फूड के खोजे इन्होंने, तो क्या खोजा इन्होंने, इन्होंने खोज लिया है कि भाई सीड खा सकते हैं कुछ के, कुछ नट्स खोज लिए इन्होंने के, और नट में भी इन्होंने जो सबसे पहले जो सबसे फेवरेट इनका जो था वो था वॉलनट, अखरोट के, वो इन्होंने खोज निकाला, ठीक है। और आपको पता है इंटरेस्टिंग बात, इस अखरोट को खाने के लिए इन्होंने पत्थर का इस्तेमाल किया फोड़ने के लिए, क्योंकि अखरोट जो है वो हार्ड होता है कवर, तो यहां यहीं से शुरुआत आती है फिर जो है वो यानी जो स्टोन यानी पत्थरों का यूज कैसे शुरू हुआ, वो ऐसे कुछ विचार से शुरू हुआ। तो इन्होंने अखरोट को ढूंढा, नट्स को ढूंढा इन्होंने के, ग्रासेस, ठीक है, इन्होंने, तो एक प्रकार से हम कहते हैं कि dietary, this dietary shift is associated with the climatic change in the later part of, of Miocene के, मियोसिन के लेटर पार्ट में थोड़ा क्लाइमेटिक चेंज हुआ जिसके चलते जो है वो फ्रूट्स की, आ, क्या, की, का, का नंबर कंपैरेटिवली फ्रूट ट्री कम होने लगे, तो उसके चलते जो है डाइट में इनको, इनको, इनको डाइटरी शिफ्ट जो है वो करना पड़ा, ठीक है। तो ये एक नई, नई बात हमको समझ में आई। अच्छा, अभी तक हम सोचते थे कोई फर्क ही नहीं है, पर हमें समझ में आया कि ड्रायोपिथेकस जो है they are on the softer fruit diet पर थे और ये नट्स वाली डाइट पर आ चुके थे, ठीक है। और ये they are, they are, uh, more, यानी दोनों में कंपेयर किया जाए तो Dryopithecus are more, more, more ape like and Ramapithecus are more human like, like, ठीक है ना, क्लियर। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अब, अब देखो ये एनसीईआरटी का ही स्टेटमेंट मैंने लिया, ये बिल्कुल एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है के about, about, uh, 15 million years ago primate called, primate called Dryopithecus and Ramapithecus. तो मैंने आपको बताया बेटा ये है 20 से 25 मिलियन ईयर्स अगो और ये है 15 मिलियन ईयर्स अगो, ठीक है, ये पाए जाते थे। ठीक है, दे वर हैरी, इनके शरीर पर बाल प्रेजेंट थे, हेयर प्रेजेंट थे, वॉक लाइक गोरिल्ला और चिंपैंजी के समान चला करते थे ये, ठीक है, मतलब थोड़ा ये तो यानी हम ऐसा कह सकते हैं कि ये ट्रूली यानी ये अभी ये ट्रूली बाईपेडल नहीं हुए थे, ट्रूली बाईपेडल नहीं हुए थे, कि ये पेड़ों पर झूलते थे, कि हम कह, हम ऐसा कहते थे कि दे आर बेसिकली अर्बोरियल, पेड़ों पर रहा करते थे ये, अर्बोरियल पेड़ों पर रहा करते थे ये, ठीक ना, ठीक, पेड़ों पर हैंग करते थे ये। और इनके ये, ये जो है वो इनका वॉक करने का तरीका यह था कि जो है वो दो पैरों पर थोड़ा कुछ समय चलने के बाद ये अपने अपना हाथ को जमीन पर टिका लिया करते थे, जैसे गोरिल्ला या चिंपैंजी चलते हैं। रामापिथेकस जो है they are more man like, अधिक मैन लाइक थे, ड्रायोपिथेकस जो है वो मोर एप लाइक, अधिक एप के समान है। जो यदि हम कहते हैं यहाँ पे कि रामापिथेकस जो है वो, इसका मतलब ये कि ह्यूमन के कौन अधिक निकट है सबसे नहीं, इसका मतलब ये बिल्कुल दिमाग में रखेंगे कि ड्रायो, क्योंकि ये एग्जाम में कई बार मैंने देखा, कई एग्जाम में केवल सीक्वेंस पूछा गया, कई एग्जाम में कई बार सीक्वेंस ही पूछा गया, ड्रायोपिथेकस देन आ गया इसके बाद रामापिथेकस, तो गलती मत करना बेटा, ठीक है ना, ठीक है। आपको पता है रामापिथेकस क्यों बोलते हैं इसको, क्योंकि ये हमारे इंडिया में शिवालिक हिल्स से खोजा गया था, के तो वहां पे हम कहते हैं कि गॉड राम का लैंड जो है, तो रामापिथेकस नाम इसका दिया गया, ठीक है। तो बेसिकली शिवालिक हिल्स से वो खोजा गया था, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आपके सामने स्क्रीन आप देख रहे हैं यहाँ पे के, अब धीमे से हम कहां इंटर किए हम, अब हम इंटर कर रहे हैं कहां पर इंटर कर रहे हैं हम यहां पर, इसके बाद हम कहां इंटर करेंगे, ऑस्ट्रेलोपिथेकस की हम यहां पर बात करेंगे, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस की हम बात करेंगे तो हमको स्क्रीन पर दिखाई पड़ रहा है बेटा Australopithecus and these are the fossil के, एंड एक्चुअली में हमारे पास जो प्रमाण है उन प्रमाण के आधार पर ही हम बात कर रहे हैं। ये आप देख सकते हैं कि these are the fossils के आपको बाकायदा फॉसिल इसके दिखाई पड़ रहे हैं, और इस फॉसिल पे हमने फिर स्ट्रक्चर को जो है क्रिएट किया, कि फॉसिल पे हमने स्ट्रक्चर को क्रिएट किया, ठीक है। और फॉसिल्स जो है सबसे बड़े एविडेंस होते हैं इवोल्यूशन में हमारे लिए, ठीक है ना, क्लियर। चलिए देखते हैं इसके बारे में क्या खास बात है। देखिए एंड आप देख रहे हैं यहां पे कि सीक्वेंस, कि हमने आपसे कहा सीक्वेंस को हम यहां पर देख रहे हैं बेटा, हमें दिखाई पड़ रहा है सीक्वेंस में Dryopithecus, Ramapithecus, Australopithecus, Homo habilis, Homo erectus, ठीक है ना, ठीक। फिर आगे बात करेंगे हम। तो अभी तो हमको ये शुरुआती सीक्वेंस दिमाग में रखना है हमको कि, कि ड्रायोपिथेकस, रामापिथेकस और उसके बाद क्या बना, यानी अभी हम इसके बारे में बात कर चुके हैं, इसके बारे में बात कर चुके हैं, अब हम बात करेंगे इसके बारे में। ऑस्ट्रेलोपिथेकस जो है, ये इंटरेस्टिंग बात यह है कि इसने पहली बार इसने जो है पहली बार इसने स्टोन का इस्तेमाल करना शुरू किया, स्टोन टूल्स इसने यूज करना शुरू किए, ठीक है, ठीक है। और उन स्टोन टूल्स को इंप्रूव किया किसने, होमो हेबिलिस ने उनको इंप्रूव किया। एंड हम कहते हैं कि जो broad raw, broad raw stone है, ये स्टोन, ये स्टोन को चुनने के बाद उसका यूज करता था और ये स्टोन को तराश कर उससे टूल बना लिया करता था। एंड चिपलेट, चिपलेट्स हम बात करेंगे आगे, देखेंगे इसमें कि जो बारीक फाइन चिप थे काटने के लिए चीजों को, वो सब इसने जो है वो यूज करना शुरू कर दिया थे, ठीक है। देखिए आप, यानी इसके बाद है रामा प्रसाद, सबके हाथ में कुछ ना कुछ दिख रहा है आपको, सबके हाथ में आपको कुछ ना कुछ है वो दिख रहा है आपको। ठीक है, ये देखिए आप, इसके हाथ में है, इसके हाथ में है, इसके हाथ में, ठीक है ना, देख रहे हैं आपके, मतलब ये हथियार रखकर घूमने लगे थे अब ये, ठीक है। मतलब आदमी का अटैचमेंट हथियारों से, से जो है वो आ, कपड़ों के पहले रहा है, मतलब they don't have clothes but they have क्या वेपन्स रखे घूम रहे हैं वो, ठीक है, ठीक। फिर चलिए तो आगे बढ़ते हैं इसमें हम। तो हमने आपसे कहा कि जो है वो हाँ देखिए अब हमारे सामने जो है वो एनसीईआरटी का इमेज दिखाई पड़ रहा है, यहाँ पर एनसीईआरटी का इमेज यहाँ पर हम देख रहे हैं। तो एनसीईआरटी के इमेज में हमें क्या दिखाई दे रहा है, देखो ना, पेज नंबर जो है वो 141 पर है बेटा। यहाँ पे उनके पहला इमेज क्या है बेटा, हम देख रहे हैं कि जो है वो मॉडर्न, अ, अ, जो है एडल्ट मॉडर्न ह्यूमन बीइंग देख रहे हैं, दूसरा बेबी चिंपांजी देखा है, ब्रेन देख रहे हैं, तीसरा हम एडल्ट चिंपांजी का ब्रेन देख रहे हैं। तो हालाँकि इमेज जो है वो that is not, not, uh, very significant image, परंतु पता हमको होना चाहिए बेटा, ठीक है। नहीं जो है जो ये, ये केवल आप देखिए, जब भी आपसे वो कंपेरिजन करने को बोलेगा ना बेटा, तो आपसे आपको पता होना चाहिए कि आपको जो है वो यानी इस वाले ब्रेन को आपको ये होमोसेपियंस का ब्रेन है और ये चिंपैंजी के, तो आप देख सकते हैं बक्कल कैविटी, ये देखिए आप जो टीथ ना प्रोट्रूडेड आपको ये हिस्सा दिखाई पड़ रहा है, ठीक है। देखिए आप क्रेनियल हाइट यहाँ पे कम दिखाई पड़ रही है, यहाँ पे हमको क्रेनियल हाइट ज्यादा दिखाई पड़ रही है, ठीक है ना, क्लियर। फिर, फिर fossil of man like bones have been discovered in Ethiopia and अब देखो ये जगह जो रखी है बेटा यहाँ पे मैंने, मैंने जानबूझ के पूरा एनसीईआरटी यहाँ पर लिखा हुआ है ताकि आप छोटे छोटे डिटेल्स को आप मिस ना करें बेटा, बिल्कुल है ना, टू दी पॉइंट हम बात कर रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, और आपको ये मिस नहीं करना बेटा, इसलिए मैंने इस लेक्चर को दोबारा से पूरा का पूरा ले रहा हूं उसको मिट के। तो कुछ फॉसिल जो मैन, मैन लाइक बोन, यानी मैन लाइक बोन्स, ठीक है, कहां मिले हमको ये, इथोपिया और तंजानिया। और इथोपिया एंड तंजानिया कहां है बेटा, ये अफ्रीका में, ठीक है, याद रखना अफ्रीका को हम बोलते हैं, यानी अफ्रीका के जो सवाना ग्रासलैंड, ध्यान से बात सुनिए, एग्जाम में आया हो के जो सवाना, सवाना ठीक करता हूं उसको जरा मैं, ठीक है, अफ्रीका के जो सवाना, सवाना ग्रासलैंड ऑफ अफ्रीका, ठीक है बेटा, इनको हम क्या बोलते हैं, इनको हम बोलते हैं क्रेडल ऑफ human evolution, मनुष्य के जैव विकास का पालना, क्रेडल मतलब होता है पालना, ठीक है ना। ये वो जगह थी जहां पर human evolution जो है वो हुआ, लंबे समय तक रहा, रहा यहाँ पे, और यहाँ पे जो है ह्यूमन इवॉल्व किया, ठीक है। तो हमने क्या कहा आपसे, हमने कहा कि कुछ फॉसिल हमको मिले मैन लाइक बोन के, कहाँ मिले हमको, इथोपिया में मिले हमको और तंजानिया में हमको ये देखने मिले, ठीक है। This revealed hominid features, hominid feature मतलब मनुष्य के समान लक्षण, ठीक है, leading to the belief that about 3 to 4 million years ago, कितना टाइम पीरियड याद रखिए बेटा, कितना 3 से 4 ने कितना मिलियन ईयर्स अगो बेटा, 3 टू 4 मिलियन ईयर्स एगो, ठीक है, है ना। मैन के समान प्राइमेट थे जो ईस्टर्न अफ्रीका में, पूर्वी अफ्रीका में जो है वो चला करते थे, वहां पे वो हमको पाए मिले हमको, ठीक है, वॉक करते वहां चला करते थे, ठीक है। और इनकी जो हाइट थी वो 4 फीट से कम थी, ठीक है, not taller, taller than 4 feet के, 4 फीट से या उससे कम हाइट के थे, ठीक है। और ये बट वॉक्ड अपवर्ड के, मतलब यहां पर हमको जो है वो ट्रू, सेंस में हमको बाईपेडल लोकोमोशन हमको देखने मिलता है हमें। क्या यहां पर हमको सच्चे अर्थों में दो पैरों पर चलने वाले द्विपाद गमन देखने मिलता है, ट्रू बाईपेडल लोकोमोशन हमको यहां पर देखने मिलता है, ठीक है ना, clear. Two million years ago Australopithecus probably lived in East African grassland के तकरीबन मैंने आपसे कहा दो मिलियन ईयर्स पहले जो है वो हमको आ, ऐसे ऑस्ट्रेलोपिथेकस मिला है। जब तक जब जो है अब तक जो फॉसिल हमारे पास रिकॉर्डेड है वो टू मिलियन ईयर्स अगो पहले वाला फॉसिल है जो ईस्टर्न अफ्रीका ग्रासलैंड में मिलता है। ठीक, प्रमाण बतलाते हैं कि दे हंटेड, ये शिकार किया करते थे, ठीक है, विथ स्टोन वेपन्स के किससे, मतलब ये है कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस ने जो है वो स्टोन वेपन्स बनाना शुरू कर दिया था। क्लियर एकदम बेटा, मैं आपको मैं चाह रहा हूं कि ये इस ये पोर्शन से क्वेश्चन आएगा, 99% क्वेश्चन एनसीईआरटी की इंफॉर्मेशन से ही आएगा, इसलिए एक बार हम इंफॉर्मेशन को ध्यान से हम देख लेते हैं। तो मैंने क्या कहा आपसे, मैंने आपसे कहा बेटा कि जो ऑस्ट्रेलोपिथेकस है, इस ऑस्ट्रेलोपिथेकस ने स्टोन वेपन का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया इसने, ठीक है। ये शिकार करते थे, हंटिंग किया करते थे, लेकिन ये खाते थे फल, ठीक है, फ्रूट, पर खाते ये फ्रूट थे। परहैप्स दे हंटेड, अब ये हंटिंग क्यों करते थे, ये हंटिंग करते थे, कर, अब जब खाते नहीं थे उसको तो क्यों हंटिंग किया करते थे के, समटाइम टू गेट टीथ, ये दांत लेने के लिए, ठीक है, उनकी बोन्स लेने के लिए, ठीक है, कई बार डर कर शिकार करते थे, कई बार मनोरंजन के लिए शिकार करते थे, थे कि ये खाते थे, तो टीथ बोन्स ये सब इनके जो है वो वेपन्स की लिस्ट में शामिल थे, पर प्राइमरली ये यूज करते थे किसको, स्टोन का ये इस्तेमाल करते थे ये, ठीक है, क्लियर। अब देख रहे हैं यहाँ पे हमको ये दिखाई पड़ रहा है, ये ऑस्ट्रेलोपिथेकस की बात करें, किसकी बात करें हम, ये ऑस्ट्रेलोपिथेकस की बात करें, दिस इज द ऑस्ट्रेलो, देखिए बिल्कुल ट्रू है, आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको ये बाकायदा आपको जो है वो ट्रू, ट्रू बाइपेडल, आपको जो है वो बाइपेडल लोकोमोशन यहां पर देख, देखने आपको यहां पर मिल रहा है, ठीक है ना, क्लियर, ठीक है, ये है ऑस्ट्रेलोपिथेकस, ठीक बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें। एंड ये इसका फॉसिल है, इसका ब्रेन हम देखें, हमको एक्चुअली ये रियल फॉसिल है जो, जो आज भी जो है वो म्यूजियम में रखा हुआ है, ये फॉसिल मिला है और इसके आधार पर हमने इंफॉर्मेशन को हमने कलेक्ट किया हुआ है बेटा, ठीक है। ये इसके वेपन्स है, क्या है जो स्टोन, जो स्टोन टूल ये इस्तेमाल करता है बेटा कि ये इसके जो है वो इसके ये स्टोन टूल्स इसके, इसके ये स्टोन टूल्स है के। कभी आपका जा, जाना हो ना बेटा, कभी आप जो है वो कहाँ जाएं अपना, मैं बता रहा हूँ आपको कि जैसे मैंने जो देखा है कि बहुत सारे स्टोन्स इस तरह के कहाँ रखे हुए हैं, सांची में रखे हुए हैं। विदिशा के पास सांची है, स्तूप है, वहां पे एक म्यूजियम है, आर्कियोलॉजिकल म्यूजियम है, वहां भी कई तरह के स्टोन रखे हुए हैं। तो एक बार मैं देखने गया तो मैंने अपने, मेरे साथ में जो है उस समय आ, मेरे एक टीचर थे के यूपीएससी के समय मेरे टीचर थे एन के वैद सर, आपको भी गूगल करेंगे मेरे बहुत फेमस टीचर हैं उनके, एन के वेद, ठीक है, उनकी कोचिंग का नाम था वैद्स आईसीएस, ठीक है, ये उनकी कोचिंग थी दिल्ली में, ठीक है। तो ये भो-, भोपाल आया करते थे कभी, अ, वीक में जो है वो दो दिन क्लास लेने के लिए, शताब्दी, उस समय शताब्दी एक्सप्रेस चला करती थी, तो उससे आते थे अपना वीकेंड में क्लास ले चले जाया करते थे। ये काफी सारे बच्चे पढ़ा करते थे इनके पास, मैं भी उनमें एक साथ जो डॉक्टर थे, जितने डॉक्टर जो आईएएस के लिए तैयारी करते थे वो इनकी कोचिंग ही जाया करते थे, ठीक है। तो, आ, मैंने एक दिन सर से कहा कि सर आपने वो हमको ले गए, वो हमको वो बड़ा अच्छा पढ़ाते थे कि क्लास में पढ़ाएंगे और बोलेंगे चलो आज काम करते हैं पिकनिक पे चलते हैं सब लोग। कहाँ चलते हैं पिकनिक पे? उन्होंने कहा सांची तुम्हें लेके चलता। तो मैंने कहा यार ये कैसा टीचर है, ट्यूशन के बा-, अपन बात पढ़ने यहाँ पर आए और ये बोल रहा है पिकनिक चलेंगे, चलो हमने कहा आप सब जा रहे हैं, सारे बच्चे चल चलते हैं। एक दिन उन्होंने बस किया और वहां हमको लेके सांची लेके गए और भीमबेटका लेके गए। के अब भीमबेटका में क्या दिखाया मैं आपको बताऊंगा आगे के। सांची ले गए, उन्होंने वहां पे दिखाया हमको, देखो स्टोन टूल्स हैं ये सब है। तो मैंने कहा सर ऐसे स्टोन तो बाहर बहुत पड़े हुए हैं, के बहुतेरे पड़े हुए हैं, मैं बट-, बटोर के लाऊं, ये स्टोन टूल्स हैं। मतलब मैंने प्रेम से कहा सर ये तो बहुत पड़े बाहर, मतलब हम कैसे मान ले कि ये सही बोल रहे हैं इतना पुराना। उन्होंने बताया कि देखो एक तो इन स्टोन टूल की सबकी कार्बन डेटिंग, मैंने कहा पत्थर तो सर बहुत पहले का होगा। उन्होंने कहा नहीं बेटा ऐसा होता है कि इन पत्थर को शेप दिया गया होता है, ठीक है, ये पत्थर को शेप दिया गया होता है। तो मैंने कहा सर शेप तो नदी के अंदर बहते पत्थर में भी बन जाएगा। उन्होंने कहा नहीं, हमेशा स्टोन टूल जहां भी मिलते हैं ना वहां पर वो एक पैटर्न के मिलते हैं और बड़ी संख्या में मिलते हैं। कोई भी चीज जो है वो एक पैटर्न में होती है, बड़ी संख्या में होती है और ह्यूमन स्केलेटल के आसपास में गड़ी हुई मिलती है, तो उसका मतलब है या तो उसका वो टूल है या रिलीजियस प्रोसीजर का हिस्सा है वो, ठीक है। तो उन्होंने बताया कि इसके लिए पूरा एक साइंस होता है जो कैसे टूल्स को हम आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है। तो आप देखेंगे ये इनके रफ से जो दिखाई पड़ रही है हमें ऑस्ट्रेलोपिथेकस के में ये टूल्स दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। फिर हम आगे बात करते हैं के, अब यहां बात करते हैं some of the bones among the, uh, some of the bones among the bones discovered were different के ऐसा पाया गया कि जो भी हमको जो अभी तक फॉसिल में जो हड्डियां मिल रही थी वे हड्डियां पहले से मिलने वाली हड्डियों से कुछ अलग दिख, कुछ, कुछ हमें वो, कुछ हमें वो अलग जो है वो दिखाई दे रही थी, हमें कुछ अलग थी वो, ठीक है। This creature was called the first human like being के अभी तक के अभी तक आप बात कर रहे हैं बेटा, अभी तक कहां कहां पहुंच चुके हैं आप, क्या अभी तक हम पहुंच चुके हैं, हमने देखा था, हमने देखा था ड्रायोपिथेकस, ठीक है, उसके बाद हमने देखा रामापिथेकस, ठीक है, फिर हमने देखा ऑस्ट्रेलोपिथेकस, ठीक है। अभी तक हम जो है ट्रू ह्यूमन बीइंग तक नहीं पहुंच पाए। तो पहला यानी पहला ऐसा, ऐसा, अ, क्रिएचर जिसको हम वास्तव में ह्यूमन बीइंग कह सकते हैं और जिसके होमिनिड कैरेक्टर हमारे से मिलते जुलते हैं, ज्यादातर वो है होमो हैबिलिस। क्या? Homo habilis. Now genus Homo यहां पर एग्जिस्टेंस में आता है, होमो हैबिलिस।
ठीक है, होमो हैबिलिस सीक्वेंस याद रखना, हम रिकॉल करते हुए चलेंगे। ठीक है, होमो हैबिलिस जो है वो अब देखिए उन्होंने कहा कि बहुत सारे हमको स्केलेटल मिलते हैं वहां पे, अधिकांश हमको जो है वो ऑस्ट्रेलोपिथेकस के मिलते हैं, रामापिथेकस, ड्रायोपिथेकस के मिलते हैं, लेकिन, लेकिन अभी कुछ बोन हमको डिफरेंट मिली है जो कि ऐसा कह सकते हैं जो फर्स्ट ह्यूमन बीइंग थे उनके समान है, और वो थे होमो हैबिलिस। और होमो हैबिलिस की जो ब्रेन कैपेसिटी थी वो तकरीबन 650 से लेकर 800 सीसी के आसपास थी। के very very important and a modern man के जो हमारे आधु-, मेरी बात ध्यान सुनिएगा के मॉडर्न मैन के जितने भी एंसेस्टर हैं के आधुनिक मनुष्य के जितने भी पूर्वज हैं जो होमोजीनस में आते हैं उसमें सबसे कम ब्रेन कैपेसिटी किसका है? होमो हैबिलिस का है। सबसे कम ब्रेन कैपेसिटी किसका है? होमो हैबिलिस का सबसे कम ब्रेन कैपेसिटी होता है। ठीक है, क्लियर? ठीक, आपको पता है इसका ब्रेन कैपेसिटी कितना है? इसका ब्रेन कैपेसिटी आज के, आज के गोरिल्ला के बराबर है, कि गोरिल्ला से थोड़ा मिलता जुलता है। कि गोरिल्ला का ब्रेन कैपेसिटी कितना होता है? 550 सीसी होता है, ठीक है ना। क्रेनियल कैपेसिटी, सीसी मतलब होता है क्रेनियल कैपेसिटी, ठीक है ना, क्रेनियल कैपेसिटी, ठीक है ना, ठीक। तो हमने क्या कहा, हमने कहा कि ये कितना होता है बेटा, ये होता है अपना 550 सीसी होता है। और यदि मैं आपसे बोलूं, बोलूं बेटा पूछूं कि बताइए चिंपैंजी का कितना होता है, तो चिंपैंजी का होता है 400 सीसी के। चिंपैंजी कितना होता है? चिंपैंजी का होता है 400 सीसी, ठीक है, चिंपैंजी का 400 सीसी के आसपास होता है, ठीक है ना, क्लियर। आपके दिमाग में आ रहा होगा सर बताइए ऑस्ट्रेलोपिथेकस का कितना होता है, आपके दिमाग में आ रहा है कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस का कितना होता है, तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस का बेटा बिल्कुल चिंपैंजी के बराबर था, ठीक है। ऑस्ट्रेलोपिथेकस का जो क्रेनियल कैपेसिटी था वो 400 ही था, चिंपैंजी के बराबर ही था वो, ठीक है, ठीक है, क्लियर। चलिए, तो इतना सारा हमको याद रखने की जरूरत नहीं पड़ती, परंतु कुछ मैंने आपसे कहा ना बेटा आपको दिमाग में रखना है कि पहली बार आपको ऐसे क्रिएचर दिखाई पड़े जो ट्रू ह्यूमन बीइंग के समान थे, मनुष्य के समान थे, उनको क्या कहा आपने, उनको आपने होमो हैबिलिस कहा। तो मतलब होमोजीनस में सबसे कम क्रेनियल कैपेसिटी किसका है, वो है आपका होमो हैबिलिस का है। 650 से लेकर 800 सीसी के आसपास का क्रेनियल कैपेसिटी होता है। और ये मीट नहीं खाते थे, they did not eat meat, कि ये मीट नहीं है, अभी तक जो है ह्यूमन बीइंग ने जो है मीट खाना शुरू नहीं किया था, मतलब ये मांसाहारी नहीं थे, they eat only vegetarian diet, केवल वेजिटेरियन डाइट को ये खाया करते थे, ठीक है, क्लियर। चलिए, तो अब हमने क्या बात किया, हमने होमो देखिए, हम देख रहे हैं हम होमो हैबिलिस के, ठीक है ना, क्लियर, हमें दिखाई पड़ रहा है ये होमो हैबिलिस, ठीक है। और होमो, अब देखो बेटा एक बात ध्यान रखिएगा इसमें यहाँ पे कि हम जब बात करते हैं, आ, आपको बेटा पता है ना कि जो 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 ड्रायोपिथेकस इसके फॉसिल कहां मिले थे? आ, कुछ चीजें बेटा दिमाग में रखना है इसको, क्योंकि एग्जाम में पूछी जाती है कई बार। ड्रायोपिथेकस के फॉसिल मिले थे हमको कहां पर? लेक विक्टोरिया के पास, के लेक विक्टोरिया के पास, पास मिले थे हमको। और ये जगह क्या थी? ये जगह थी अपना कहां पे मिलेगा लेक विक्टोरिया, कहां पे? केनिया के। यानी जो ड्रायोपिथेकस के फॉसिल मिले थे आपको वो मिले थे केनिया में, के कीनिया में, के कीनिया बोलते हैं ना, के ए एन वाई केनिया के लेक विक्टोरिया के पास उसके फॉसिल हमको मिले थे के। जबकि रामापिथेकस के फॉसिल कहां मिले थे हमको? शिवालिक हिल्स में मिले थे, जो है एशिया के अंदर शिवालिक हिल्स के पास हमको ये मिले थे, ठीक है ना बेटा, क्लियर, ठीक है। अब एक बात बड़ी इंटरेस्टिंग बात आपको बता दूं मैं कि बड़ी मजेदार बात यह है कि जो प्राइमेट्स हैं, यानी बाकी प्राइमेट्स की बात करें, से हम बात करें कि चिंपैंजी एप की बात करें, मंकीज की बात करें और ह्यूमन बींग्स की बात करें, तो बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि ह्यूमन बींग्स में प्यूबर्टी होती है। यानी बच्चा जो है वो एकदम से नहीं, जब जब बच्चा सेक्सुअल मैच्योरिटी को अटेंड करता है ना तो एकदम से उसकी हाइट बढ़ती है, एकदम से वो बड़ा हो जाता है, ठीक है। इसे स्पर्ट इन ग्रोथ बोलते हैं, वृद्धि का एकदम तेज होना। यानी आप देखेंगे गर्ल्स जो होती हैं तेरह चौदह पंद्रह साल की उम्र में लड़कियां एकदम से बड़ी होती है। क्लास में यदि बच्चे एक को को एड स्कूल है, लड़का लड़की दोनों पढ़ते हैं, तो आप देखेंगे गर्ल्स सडनली बड़ी हो जाती है, लड़के थोड़े से पीछे रहते हैं। फिर लड़के नाइन टेंथ में लड़के एकदम तेजी से बढ़ते हैं उनके। तो ये जो है ना स्पर्ट ऑफ ग्रोथ, ये प्राइमेट्स में मैं ह्यूमंस के अलावा बाकी प्राइमेट में देखने नहीं मिलती। बाकी प्राइमेट ग्रेजुअली ग्रो करते हैं, लगातार ग्रो करते हैं। ह्यूमन बीइंग जो है वो प्यूबर्टी के समय तेजी से ग्रो करते हैं। तो स्पर्ट इन ग्रोथ, प्यूबर्टी के समय रैपिड ग्रोथ, ये केवल आपको ह्यूमन बींग्स में देखने मिलता है, ठीक है, क्लियर। अब और ये और ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है बेटा कि एक तो हमने ये आपको बताया, दूसरा इसके अलावा बात करते हैं कि ऑस्ट्रेलोपिथेकस में बेटा एक बात याद रखिएगा आप कि एक फॉसिल बड़ा फेमस है इसका, टोंग बेबी, ठीक है, एक फॉसिल इसका नाम है टोंग बेबी, टोंग बेबी, टोंग बेबी, ठीक है, ये एक फॉसिल है और ये फॉसिल ऑस्ट्रेलोपिथेकस से कनेक्टेड है, उससे ये जुड़ा हुआ है, ठीक है, ठीक है। इसको जो है वो आ, इसको हम जो है अफ्रीकन एपमैन भी कहते हैं और ये बेसिकली इसको डिस्कवर किया था डार्ट ने, ठीक है। कुछ आप कुछ बेटा फैक्ट्स है दिमाग में हमको रखना चाहिए, ठीक है ना, क्लियर। चलिए, वो मैंने मेरे को ऐसे में, मेरे को भी याद नहीं, मैंने भी एक पेपर पे लिखा निकाला मैंने कि कि कुछ चीजें आपको याद रहना चाहिए वाली चीज, ठीक है, ठीक है, कभी कभी out of the box question पूछ लिए जाते हैं यहाँ पे, ठीक है ना, क्लियर। अब देखिए हम जब बात करते हैं बेटा होमो हेबिलिस की बात करते हैं तो हमने कहा आपसे कि होमो हेबिलिस जो है वो क्या था बेटा, इसको होमो हेबिलिस को कॉमन कॉमन नेम इसको क्या, इसके लिए बेटा कॉमन नेम एक कॉमन नेम होमो हेबिलिस का और होते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, होमो हेबिलिस को हम जो है वो हैंडी मैन भी कहते हैं, इसको हम हैंडी मैन भी कहते हैं, इसको हम हैंडी मैन भी कहते हैं। इसने रिफाइंड, इसने बेहतर प्रकार के स्टोन टूल्स को इसने बनाया के, एंड ऐसा कहा जाता है कि basically chipped stone tool, चिप्ड स्टोन टूल। देखिए स्टोन तो पहले वाला जो है, इससे पहले वाला ऑस्ट्रेलोपिथेकस वो भी स्टोन ले चुका था अपने हाथ में के चिप्ड स्टोन टूल। देखिए पत्थर को पत्थर से जो है मारकर पत्थर को वो धार दे रहा है वो, यानी इसका जो स्टोन टूल था वो डिफरेंट थे ऑस्ट्रेलोपिथेकस के स्टोन टूल से। वो लोग क्या करते थे, बड़े गोल साइज के पत्थर को लेके चुनते थे। They are basically selecting the stones for as a tool, they are creating. देखिए आपने ना ये पत्थर को जो है वो कुछ है। और इसके अलावा सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो है वो इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो है बेटा जो है अपना चिप्ड स्टोन टूल्स का इन्होंने इस्तेमाल किया। और होमो हेबिलिस जो है बेसिकली हमको कहाँ, हमको जो है इसके अधिकांश फॉसिल हमको तंजानिया में देखने मिलते हैं। कहाँ देखने मिलते हैं हमको ये? तंजानिया में हमको ये देखने मिलते हैं इसके फॉसिल अधिकांश, ठीक है ना, क्लियर। चलिए तो आगे बढ़ते हैं इसमें हम। देखिए Homo habilis was a very important type of early human because they were first early human to make stone tool के। देखिए अब यहां पर एक कंफ्यूजन आपको होगा, आपको ये कंफ्यूजन होगा कि सर स्टोन टूल तो ऑस्ट्रेलोपिथेकस में लिखा हुआ, बिल्कुल मैंने कहा ना बेटा यहां पर ये चिप्ड स्टोन टूल की बात कर रहा है, मतलब जो रिफाइंड स्टोन टूल है, बेहतर स्टोन टूल उसकी बात कर रहा है। लेकिन दोनों में से एक कोई पूछेगा कि पहली बार किसने स्टोन टूल का इस्तेमाल करना शुरू किया था, तो हम बिल्कुल एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चलेंगे बेटा। तो हम बात करेंगे यहाँ पे कि देखा ना, evidences shows they hunted with stone weapons but essentially ate fruit, ठीक है ना, क्लियर। तो ये जो है इनको हम हैंडीमैन कहते हैं, इनके स्टोन टूल ज्यादा रिफाइंड प्रकार के थे। और they were also first to control the fire, ऐसा कहा जाता है कि ये पहले ह्यूमन बीइंग थे इन्होंने आग पर नियंत्रण करना सीखा, इन्होंने फायर का इन्होंने इस्तेमाल करना शुरू करके। हालांकि ये परफेक्ट नहीं थे इसमें, लेकिन they they are first to control the fire. They lived in Africa, ठीक है। और ये जो है वो इनको हमने क्या बोला, इनको हमने जो है वो हैंडीमैन भी कहा बेटा इनको हमने, ठीक है, क्लियर। फिर fossil discovered in Java in, in अब देखो बेटा जो जो एनसीईआरटी में डिटेल दे रखे ना वो तो बिल्कुल भूलना ही नहीं है आपको कि फॉसिल कहां मिला हमें, जावा में मिला। जो मैंने आपको डिटेल बताया ना, यदि आप भूल भी जाएंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, मान लो वो, वो ऐसा संभावना है कम आने की संभावना उसकी, लेकिन यहां पर ये क्वेश्चन आने की संभावना ज्यादा है कि जावा में नाइनटीन एट्टी नाइनटी वन में रिवील्ड द नेक्स्ट स्टेज, क्या वो क्या था, वो था होमो इरेक्टस 1.5 मिलियन ईयर्स अगो, होमो इरेक्टस, ठीक है। अब अगेन अगेन हम क्या करेंगे बेटा, अगेन हम जो है वो एक बार फिर से सीक्वेंस को रिकॉल करेंगे सात मिनट के, एंड इस लेक्चर के बाद आप सीक्वेंस कभी नहीं भूलेंगे आपके। मैंने कहा ड्रायोपिथेकस, ठीक है, रामापिथेकस, ठीक है, ऑस्ट्रेलोपिथेकस, ठीक है, होमो हैबिलिस, then होमो इरेक्टस।
ठीक है बेटा, सीक्वेंस एग्जाम में कई बार पूछा गया है अलग-अलग एग्जाम में बेटा, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि Dryopithecus, Ramapithecus, Australopithecus, Homo habilis and Homo erectus. Clear? ठीक है। होमो इरेक्टस की जो क्रेनियल कैपेसिटी थी वो थी 900 सीसी के, ठीक है। क्या कितनी थी बेटा ये, ये क्या थी सिक्स हंड्रेड, सिक्स, सिक्स फिफ्टी से लेकर ये 800 था और ये 900 सीसी था, ठीक है ना। यही लिखा देखिए एनसीईआरटी में, ठीक है। एनसीईआरटी का फिगर हम मैच कर लेते हैं एक बार बेटा। एनसीईआरटी में क्या लिखा है देखो ना, एनसीईआरटी में हम बात कर रहे हैं कि देखिए हाँ बिल्कुल सही है कि होमो हैबिलिस 650, मैंने कहा ना आंकड़े वेरी करते इसलिए एनसीईआरटी के आंकड़े याद रखें। 650 से 800 होमो हैबिलिस का है, 900 जो है वो होमो इरेक्टस का है, याद रखना बेटा आपको, ठीक है ना, ठीक है। और 400 जो है वो किसका है, वो है ऑस्ट्रेलोपिथेकस का है, ठीक है। क्रेनियल कैपेसिटी की भी हम यदि बात करें तो, ठीक है ना, 400 से लेकर ये 600 तक वेरी करता था एक्चुअली, ठीक है ना, ठीक। ये हो गया आपका। तो अब देखिए Homo erectus had a, had a large brain around and Homo erectus, ऐसा कहा जाता है कि होमो इरेक्टस ने संभवतः होमो इरेक्टस ने पहली बार मीट खाना शुरू किया, ठीक है। इसका मतलब ये कि इस-, इसने यहां पर मीट खाना शुरू, शुरू किया, ठीक है। यानी जो ऐसा कहा जाता है कि डाइट के चेंजेस, मैंने आपसे कहा ना बेटा डाइटरी चेंजेस कहां, यानी एक बड़ा, ध्यान से बात सुनिए, कि एक बड़ा डाइटरी चेंज जिसमें कि जो है सॉफ्ट फ्रूट डाइट को नट्स वाली, हार्ड नट वाली डाइट, क्योंकि क्या था कि बाकी सारे एनिमल नट्स नहीं खा सकते हैं, अखरोट है, बहुत सारे एनिमल अखरोट नहीं खा पाते क्योंकि वो बहुत हार्ड कवर होता है उसको, कैसे तोड़ेंगे उसको, ठीक है। तो कई सारे नट ऐसे थे जो नट जो है वो, अ, लगने के बाद या तो, या तो जो है वो नट जो है वो उनको एनिमल, बहुत कम एनिमल उनको, उनको खा पाते थे, अधिकांश एनिमल उन्हें नहीं खा पाते थे, वो जमीन पे गिरते थे, डिकम्पोज सड़ा कवर उसका निकला उसमें कि या तो उग गया प्लांट उससे या फिर उसको डिकम्पोज करके दूसरे चिट्टी मिट्टी वो खा लेते थे, ठीक है। लेकिन बहुत सारे मैमल, मैमल्स उसको नहीं खा पाते थे, तो इन्होंने कहा कि भाई सारे एनिमल फल खाते हैं, उसके लिए बड़ा कॉम्पिटिशन है, इन्होंने जो है वो एक डाइटरी शिफ्ट किया, कहां पे, यहाँ पे, यहाँ पर एक डाइटरी शिफ्ट हुआ कि सॉफ्ट फ्रूट डाइट से ये नट वाली डाइट पे आ गए के। और दूसरा शिफ्ट कहां पर हुआ, दूसरा शिफ्ट हुआ ये होमो हैबिलिस से जो है वो इरेक्टस के बीच में, ये वेज से नॉन वेज यानी मीट वाली डाइट। कई लोग कहते हैं कि होमो हैबिलिस जो है वो कॉर्निवोरस और हर्बीवोर दोनों प्रकार के थे वो, लेकिन अभी हमारे एनसीईआरटी में साफ-साफ लिखा हुआ है इसके बारे में, तो हम कंफ्यूज नहीं करेंगे। लिखा हुआ है इसमें कि होमो हैबिलिस जो है वो they probably did not eat meat, ये मीट नहीं खाते थे। तो हमने जो एनसीईआरटी में लिखा उसको ही सही मानेंगे, तो ये मीट नहीं खाते थे। मीट खाने की शुरुआत कहां से हुई, नॉनवेज खाने की शुरुआत हुई होमो इरेक्टस से, ठीक है। तो होमो इरेक्टस में लार्ज ब्रेन था, 900 सीसी का ब्रेन था, और इन्होंने पहली बार मीट को खाया इन्होंने, ठीक है ना, ठीक। देखिए ये होमो इरेक्टस।
ठीक है, ये उसका ब्रेन है। और मोस्टली देखिए धीमे धीमे जिस समय निकलता जा रहा है और हम जो है मॉडर्न मैन के समीप लगभग पहुंच रहे हैं, लेकिन इनकी क्रेनियल कैपेसिटी हमसे काफी कम थी, इनकी क्रेनियल कैपेसिटी हमसे काफी कम थी, ठीक है। फिर हम बात करते हैं इसके बाद क्या है, इसके बाद आए निएंडरथल के। देखो बेटा इसके बीच बात ऐसा नहीं है, यदि आप कोई भी अच्छी टेक्स्ट बुक पढ़ेंगे ना तो इसके बीच में भी कई सारी स्टेज आई हैं इसमें के। तो अभी हमने शॉर्ट में जो एनसीईआरटी में रखा हमने वही सीक्वेंस को हमने याद करने की कोशिश कर रहे हैं। अब क्या है, अब आए यहाँ पे बेटा निएंडरथल्स की बात करते हैं यहाँ पे हम, ठीक है, क्लियर, मतलब होमो निएंडरथेलिसाइड के। और अब आपको पता है इनको हम निएंडरथल क्यों बोलते हैं, इनको, इनको हम निएंडरथल क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये हमको जर्मनी की निएंडर वैली में इनके फॉसिल हमको जर्मनी की निएंडर वैली के अंदर इनके फॉसिल हमको मिले, इसलिए इनको हम निएंडरथल्स कहते हैं। कि कहां मिले हमको ये, ये यूरोप में मिले हमें, यहाँ पे जर्मनी की निएंडर वैली के अंदर हमको ये देखने मिले, ठीक है ना बेटा। और ये जो होते हैं ये, आ, इंटरेस्टिंग बात है कि इनका ब्रेन साइज जो है वो बिल्कुल यानी, यानी होमो सेपियंस का ब्रेन साइज के बराबर ब्रेन साइज इनका आ जाता है, ठीक है। The Neanderthal man with a brain size of 1400 cc lived in Near East and Central Asia between. पहले, पहली बार फॉसिल इनका निएंडर वैली यूरोप के अंदर मिला हमें, लेकिन इनका डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो एशिया के अंदर भी प्रेजेंट था। कि कब से कब तक ये 1 लाख से लेके 40,000 ईयर बैक, क्या है, हम बैक में, यानी हम ईसा पूर्व में क्या कर रहे हैं बेटा, बैक में जा रहे हैं। तो हमने क्या कहा, हमने कहा कि फ-, आज से 40,000 से लेकर 1 लाख वर्ष पहले जब हमको ये देखने मिलते थे। दे यूज हाइड, यानी पहली बार, पहली बार इन्होंने कैब में, गुफा में रहना शुरू किया इन्होंने, कि they are basically cave dweller, गुफा में रहा करते थे वो के। यानी फर्स्ट टाइम इन्होंने यानी रिलीजन की शुरुआत की, ऐसा कहते हैं कि ये इन्होंने रिलीजन की शुरुआत भी की। इन्होंने अपने जो, जो नियर एंड डियर वन थे उनके, उनके मरने के बाद काफी समय तक उनको संभाल के रखा करते थे वो के, और फिर अंतिम संस्कार किया करते थे उसका वो, ठीक है। पहले सु-, मैंने आपको बताया था एक बार रेगुलर लेक्चर में कि पहले ये डेड बॉडी को अपने साथ, अपने साथ, क्योंकि एक बच्चा है मान लो मर गया तो मदर अपने पास रखती थी उसको, कई बार वो, आ, डिकम्पोज होने पर कई बीमारियां होती थी उसमें के, और उससे मदर बीमार पड़ जाया करती थी, पूरा का पूरा जो है जो उस वायरस के पनपने से या कुछ, अ, इन्फेक्शन होने से पूरे के पूरा ग्रुप जो है बीमार पड़ जाया करता था, ठीक है। तो सोचा इन्होंने क्या करना चाहिए मरने के बाद। सबसे बड़ी बात है कि यदि मरने के बाद जो है वो यदि बॉडी को को जो है वो उसका अंतिम संस्कार कर दिया जाए तो जो प्रियजन रहेंगे उन्हें दुख तो रहेगा, लेकिन वो बॉडी से दूसरों को इन्फेक्शन नहीं फैलेगा, ठीक है। तो वहां से तो इन्होंने जो है वो डेड बॉडी को बरी करने की प्रथा की इन्होंने शुरुआत किया इन्होंने, ठीक है ना, ठीक। और <clears throat> तो मतलब मैंने कहा कि फर्स्ट टाइम जो है वो, आ, इन्होंने क-, गुफा में रहना शुरू किया, रिलीजियस प्रैक्टिसेस को इन्होंने शुरू किया। कौन थे ये? निएंडरथल। और इनका जो ब्रेन साइज था वो लगभग हमारे बराबर ही था वो, क्लियर, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं इसमें हम, देखिए ये है निएंडरथल्स।
देखिए ऑलमोस्ट हम जो है एंड इनका ब्रेन साइज हमको आप, आप, आप पाएंगे कि अभी भी कई बहुत जो जो अफ्रीका में जो ट्राइबल, मैं ये नहीं बोलता कि वो निएंडरथल्स हैं, पर ट्राइबल कई आप देखेंगे तो जो, जो जेनेटिक मेकअप है ना सेपियंस में, ऐसा भी कहा जाता है, कई से लोग कहते हैं कि ये जो है वो निएंडरथल और होमोसेपियंस जो है वो आपस में जो है वो उनमें जो है जो, जो है वो क्या बोलते हैं मिक्सिंग भी हुआ उनमें, हाइब्रिडाइजेशन भी उसमें हुआ। अभी कितना सही है कोई नहीं जानता इस बारे में। तो मैंने जो सेपियंस बुक पढ़ा उसमें काफी कुछ इसके बारे में लिखा हुआ उन्होंने, लेकिन अभी हमारे काम का वो नहीं है, हम इस पर बात करके कंफ्यूज नहीं करेंगे। अभी हमने इतना समझेंगे कि ये हमें निएंडरथल जो है वहां पर दिखाई दे रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें हम देखिए अब आगे की बात कहानी क्या कहती है, आगे कहानी में हम आगे बढ़ते हैं तो देखो बेटा होमोसेप, अब देखो एक चीज, एक चीज जो मिसिंग है यहां पे वो है आपका एक ह्यूमन बीइंग जो बड़ा इंपॉर्टेंट ह्यूमन बीइंग है, वो क्या है बेटा, वो है होमोसेपियंस फॉसिलिस्ट। क्या? होमोसेपियंस फॉसिलिस्ट के, होमोसेपियंस फॉसिलिस, पता है आपको क्या है? ये है क्रोमैग्नन, ऐसा ह्यूमन बीइंग जिसका क्रेनियल कैपेसिटी 1600 सीसी था, सबसे क्रिएटिव, सबसे तेज दिमाग का, ठीक है। इसका क्रेनियल कैपेसिटी 1600 से लेके 1650 सीसी के आसपास था ये, ठीक है ना, इतना है ना, हमसे अधिक इंटेलिजेंट था ये। और इसका, और ये इसने जो, जो और ये, ये मालूम है आपको, पता है ये कहां प्रेजेंट था आपका, ये हम कहते हैं ये, ये प्रेजेंट था फ्रांस में। कहते हैं इसके फॉसिल कहां मिलते हैं, इसके फॉसिल हमको फ्रांस में मिलते हैं, ठीक है। फ्रांस में हमको जो है वो क्रोमैग्नन के फॉसिल देखने मिलते हैं, होमोसेपियंस फॉसिलिस के। और ये सबसे इंटेलिजेंट ह्यूमन में से एक रहा है। साइंटिस्ट आज भी जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कहां चला गया, यानी बड़ा क्वेश्चन मार्क है कहां चला गया। और आपको बता दूं इसके लिए बहुत सारी थ्योरीज हैं। कई लोग ये मानते हैं कि ये प्लेनेट ही छोड़ के चला गया, कितनी सच्चाई है नहीं मालूम, लेकिन ये है कि ये सबसे होशियार इंटेलिजेंट, देखिए जो हम कर सकते हैं अपने, अपने एक ब्रेन कैरियर कैपेसिटी के साथ में, तो ये हमसे तेज था। मतलब समझ लीजिए कि हमसे, और ये जो दोस्त जो फर्क है ना, ये मामूली फर्क नहीं है, ये ब्रेन के लेवल पर बड़ा भारी फर्क है। के अब दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो, आ, क्रोमैग्नन है उसने पहली बार, पहली बार इसने क्या किया, इसने क्रोमैग्नन ने जो है वो डॉग को पालना शुरू किया, इसने एनिमल आइडेंटिफाई किया, डॉग को पालना शुरू किया इसने, ठीक है। इसने बिल्कुल फाइन है, there are lots of fine painting जो आपको फ्रांस में आपको देखने मिलेंगी कई जगह पे कैप्स में, तो वो फाइन पेंटिंग जो है इसने वॉल पेंटिंग्स को उसने, कैप पेंटिंग्स को उसने बनाया, ठीक है ना। अब आते हैं हम, हम आते हैं अब जो है वो मॉडर्न मैन की बात करते हैं। Homo sapiens arose in Africa and moved across continents and developed into distinct races.
During ice age, ice age के दौरान जो है तकरीबन 10,000 से लेके 75,000 years ago modern man Homo sapiens arose के होमो सेपियंस। तो होमो सेपियंस का बेटा टाइम पीरियड क्या था, कब ये उत्पन्न हुआ? ये 10,000 से लेकर 75,000 इयर्स एगो जो है वो आइस एज में, में जो है वो। फिर प्री हिस्टोरिक कैव आर्ट कितना पुराना है? 18,000 इयर्स एगो, इतना पुराना है। और ये मैं कई बार आपको जो है वो डीपीएस में क्वेश्चन भी मैंने आपको दिया हुआ और ये इंपॉर्टेंट है बेटा, याद रखना, ठीक है। तो प्री हिस्टोरिक कैव आर्ट जो है 18,000 इयर्स एगो हुआ, ठीक है। कृषि की शुरुआत का वही तकरीबन 10,000 इयर्स बैक जो है वो एग्रीकल्चर की शुरुआत की। कितनी, अब देखिए फूड हैबिट बदला, ठीक है, नॉनवेज, वेज से नॉनवेज में शिफ्ट हुआ। अब प्रॉब्लम ये कि उसके बावजूद जो है फूड की कमी हो रही है, पॉपुलेशन बढ़ रहा, बढ़ रहा है लगातार, आदमी जो है वो संख्या बढ़ा रहा है, अपने, अपने कबीले का साइज बढ़ा रहा है उठ के, तो उसने फिर खेती करना भी शुरू कर दिया के। और उसके बाद क्या हुआ, the rest of what happened is a part of human history of growth and decline of civilization के। फिर तो हम जानते हैं कई सारी संस्कृति आती चलेगी। एक जमाने में जैसे आज हम बोलते हैं ना कि दुनिया का सबसे चमचमाता, सबसे बेहतर, बेहतरीन शहर कोई है वो है न्यूयॉर्क के। आप देखेंगे कि आप कई सारे मार्केट में, में आपको जो है वो कैप मिलेंगे, आपको टी शर्ट्स मिलेंगे, उस पर लिखा होगा एनवाईसी, न्यूयॉर्क सिटी, ठीक है ना। मैं, मैं कई सारे सिटीज को देखा हूं बेटा अपने लाइफ में। मैंने जो है तमाम, मैंने, मैंने कुआलालंपुर हुआ आपका, बैंकॉक हुआ, कुआलालंपुर हुआ, इसके अलावा जो है वो, आ, लंदन हुआ, बहुत सारे मैंने कई सारे जो है ओस्लो हुआ आपका, अंकारा हुआ, इस्तानबुल हुआ, बहुत सारे मैंने सिटीज देखे हैं, पर I never saw city shining like New York, ठीक है ना। ऐसा शहर है कि इसको देख के आपको लगता है कि यार किस सड़क पे कहीं भी खड़े होके पूरा सिर ऊपर उठा के देखेंगे तो भी बिल्डिंग का ऊपरी सिर आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। स्काई स्क्रैपर्स अद्भुत, ठीक है ना, मैस्मराइजिंग कि आपको देख के लगा, और आदमी इतना सड़क पे सिस्टमेटिकली भीड़ भी है, ठीक है, जा रहा आदमी के, मतलब चमकता सा शहर है, ठीक है। रात को देखेंगे तो पूरा शहर चमक रहा होता है न्यूयॉर्क सिटी, ठीक है। फिर तो जो है लगा एक जमाने में ये बेबीलोन था, बेबीलोन था कहां पे? इराक में, दुनिया का सबसे बड़ा शहर। पूरी दुनिया देखना चाहती थी कि बेबीलोन है कैसा। सच बोल रहा हूं। तो फिर तो मानव सभ्यता आगे जो है वो आगे होता चला गया बेटा, कई सारी चीजें हैं जो के। अभी देखिए, अब सिंपल सी बात है कि अब ये तो हमने बात किया बेटा एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, हमने बात किया कि एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग, और हमने कुछ फैक्ट को देखा तो हमने रिकॉल किया पूरा का पूरा ह्यूमन जो है वो पूरा। अब ये आप क्या देख रहे हैं, ये आपको दिखाई पड़ रहा है भीमबेटका वाले जो कैव आर्ट्स हैं, आपको जो गुफा, गुफा में जो, जो भित्ति चित्र बनाए हुए हैं वो आपको दिखाई पड़ रहे हैं, और जो उनकी रूटीन एक्टिविटी को शो करते हैं, बेसिकली शिकार करने को शो करते हैं। देखिए आप हाँ, तीर कमान हाथ में दिखाई पड़ रहे हैं आपको के, तो ये कैव आर्ट है, ठीक है।
चलिए अब एक काम करते हैं कि जो है बहुत सारा देखा हमने यहाँ पे, तो अब मैं आपसे आपको जो है वो कुछ क्वेश्चन में, मैं, मैं कुछ क्वेश्चन मैंने निकाले हैं जो बिल्कुल सिंपल एग्जाम के ही क्वेश्चन है, कहीं और के क्वेश्चन नहीं, ये एग्जाम के ही क्वेश्चन है एक्चुअली, ठीक है। हम इन एग्जाम के क्वेश्चन को देख लेते हैं एक बार। पहला क्वेश्चन मैं आपसे पूछ रहा हूं, चलिए आपके सामने क्वेश्चन देता हूं आपको मैं, साथ सॉल्व करते जाना बेटा, ठीक है ना, ठीक है। Cranial capacity was highest in, ठीक है, सबसे अधिक है ना, क्वेश्चन ये है, ठीक है, पहला क्वेश्चन ये है, क्रेनियल कैपेसिटी हाईएस्ट इन, किसमें हाईएस्ट है, क्या आपके सामने ऑप्शन है बेटा, ऑप्शन ए है क्रोमैग्नन, ऑप्शन ए है क्रोमैग्नन, ठीक है, ऑप्शन टू है, इसमें भी लिखने में टाइम खराब नहीं करता, बोलता ऑप्शन टू बेटा क्या है, ऑप्शन टू है निएंडरथल, ऑप्शन सी है जावा मैन, ऑप्शन डी है पैकिंग मैन। के Cro Magnon, Neanderthal, Java man and Peking man. तो याद रखिएगा बेटा कि सबसे अधिक क्रेनियल कैपेसिटी, कोई डाउट ही नहीं है इस बारे में, सबसे अधिक क्रेनियल कैपेसिटी किसकी थी, वो थी क्रोमैग्नन की, ठीक है। तो ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन को आप, ठीक है ना। और ये एग्जाम में एम्स के अंदर आया है, बीएचयू में आया है, एआईपीएमटी में आया हुआ है, ठीक है ना। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया आपसे, which one of the following was the first to stand erect and show the bipedal movement, क्या कौन सा ऐसा है जो जो पहली बार सीधा खड़ा हुआ और उसने बाईपेडल लोकोमोशन को, मूवमेंट को शो किया। मैंने आपको बताया था क्या था वो, ऑस्ट्रेलोपिथेकस। मैं क्वेश्चन बोलता हूं और पूछूंगा आपके, ऑप्शन ऑप्शन में टाइम खराब नहीं करते अपना, ठीक है। नेक्स्ट ये कि वो फॉसिल मैन जिसकी क्रेनियल कैपेसिटी मॉडर्न मैन के बराबर थी, the fossil man having cranial capacity similar to the modern man, क्या है आंसर इसका, निएंडरथल। निएंडरथल की क्रेनियल कैपेसिटी एग्जैक्टली हमारे बराबर थी, ठीक है। Which one of the, which one of the following is closest relative of man, कौन सा मनुष्य का क्लोजेस्ट रिलेटिव है? ऑप्शन है चिंपैंजी, ओरंगुटान, गोरिल्ला, गिब्बन। तो मैंने आपको बताया है कि जेनेटिक स्टडीज कहती हैं कि chimpanzee is more nearer to us, यानी ऐप में सबसे नियर ऐप जो है वो हमारा चिंपैंजी है हमारे लिए, ठीक है, क्लियर। फिर क्रोमैग्नन मनुष्य किस तरह के थे, तो आपसे पूछा गया उन्होंने कि वो सैंगुइवोरस थे, ब्लड पीने वाले थे, फ्रूगिवोरस थे, फल का रस पीने वाले थे, ऑप्शन सी है कॉर्निवोरस थे या हर्बिवोरस थे। तो क्रोमैग्नन जो है वो कॉर्निवोरस थे, क्योंकि जो है वो होमो इरेक्टस से जो है वो कॉर्निवोरस मैन की शुरुआत हो चुकी थी, ठीक है ना, क्लियर।
फिर क्वेश्चन ये, fossil man expert in making cave painting and excellent tools, क्या ऐसे फॉसिल मैन, ऐसे फॉसिल मैन जो रॉक पेंटिंग बनाने में और फाइन टूल्स बनाने में एक्सपर्ट थे, तो आपके सामने ऑप्शन है Cro Magnon, Peking man, Java man and Neanderthal. तो आंसर इसका है क्रो-मैग्नन। क्रो-मैग्नन ने सबसे फाइनेस्ट कैव पेंटिंग्स को बनाया हुआ है, ठीक है ना। फिर क्वेश्चन है आपका एग्जाम का ही क्वेश्चन है, cranial capacity of Australopithecus, Australopithecus की क्रेनियल कैपेसिटी क्या है? तो मैंने आपको बताया था 400 से लेकर 600 सीसी इसकी क्रेनियल कैपेसिटी थी इसकी, ठीक है, एनसीईआरटी में नहीं है, ठीक है, ऑस्ट्रेलोपिथेकस की क्रेनियल कैपेसिटी एनसीईआरटी में नहीं दे रखी है, पर एग्जाम में बेटा आया हुआ है। देखो एनसीईआरटी में ऑस्ट्रेलोपिथेकस के यहाँ नहीं दे रखा उन्होंने, 400 से लेके 600 के, तो एग्जैक्ट तो 400 से 600 के सीसी जो है वो। अब यहाँ पे क्या दे रखा उसने, यहाँ पे उसने ऑप्शन दे रखा उसने 390 से 510, 675 से 720, 1015 से 1075, 882 से 897। तो बेटा 400 से 600 है, मतलब 390 से 510 आप आंसर लगा सकते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है which one is irrelevant to evolution of man, मनुष्य के जैव विकास में कौन सा अप्रासंगिक है, इररिलेवेंट है। ऑप्शन ए है perfection of hand for tool making, बिल्कुल सही, ये तो इंपॉर्टेंट था। एंड टूल बनाकर human evolution जो है उसमें टूल बनाना जो है बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है human evolution का, ये तो सही है। दूसरा है change of diet from hard nut, from hard nut to soft food and meat, ठीक है। तो आंसर ये है बेटा कि यहाँ पे जो है वो, अ, चेंज ऑफ डाइट, ये भी रिलेवेंट फीचर है बेटा के। फिर increase ability to communicate, communicate करने की एबिलिटी को इंक्रीज करना, ये भी इंपॉर्टेंट फीचर था इसमें, ठीक है। लॉस ऑफ टेल, अब लॉस ऑफ टेल का क्या इंपॉर्टेंस था ये कोई, कोई नहीं कह सकता कि टेल क्यों गायब हो गई, कैसे गायब हो गई, तो ये जो लॉस ऑफ टेल जो है इसका कोई डायरेक्ट सिग्निफिकेंस human evolution में नहीं है, ठीक है ना, क्लियर। फिर क्वेश्चन पूछा, देखिए बिल्कुल डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको पूछा गया क्वेश्चन यहाँ पे कि हाँ मैन ब्रैकेट में होमो ओरिजिनेट इन, यानी मैन या होमोजीनस का ओरिजिन कब हुआ था, तो आंसर इसका बेटा है, याद रखिएगा भूलिएगा मत, आंसर बता रहा हूं डायरेक्ट के Pleistocene, Pleistocene is the answer, ठीक है। फिर which is direct, uh, नहीं, नहीं, क्रेड, हाँ, cradle of, cradle of human evolution इसके, तो human evolution का क्रेडल या पालना क्या है, वो है आपके सेंट्रल अफ्रीका के ग्रास के सवाना ग्रासलैंड के, यानी आप ऑप्शन दे रखा है grassland of South America Africa, savanna of Central Africa. तो मैंने बताया ना सवाना फॉरेस्ट में ग्रासेस होती है और कुछ ट्री होते हैं, ठीक है। तो ये जहां पर human evolution सबसे अधिक हुआ है, सबसे अधिक फॉसिल्स मिलते हैं, वो है savanna of the Central Africa, ठीक है ना, क्लियर।
फिर नेक्स्ट है इसमें, हाँ, होमो हेवेलिस में हेवेलिस वर्ड का मतलब क्या है? होमो हेवेलिस में हेवेलिस वर्ड का मतलब होता है बेटा टूल मेकर, ठीक है ना। हेवेलिस वर्ड का मतलब होता है टूल मेकर, है ना, ठीक है। मैं केवल कुछ नहीं कर रहा हूं, मैं यहां पर जो है केवल आपको बता रहा हूं बेटा, कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं, एनसीईआरटी में डिटेल में नहीं लिखा हुआ है, इसलिए हम इस पर ऊपर बात यहां पर कर रहे हैं, ठीक है ना। फिर primitive man who built up dwelling huts and buried its dead के प्राचीन मनुष्य जिसने कि जो है वो छोटी छोटी झोपड़ियों को बनाया उसने, और जो है अपने जो लोग मर जाते हैं उनको उसने दफनाने का प्रथा शुरू किया। आंसर इसका है निएंडरथल, ठीक है। Fossils of Cro-Magnon was found in, Cro-Magnon के फॉसिल कहां देखने मिलते हैं आपको? तो ये आपको फॉसिल जो है वो फ्रांस में आपको देखने मिलते हैं। बाकी तो कई सारे क्वेश्चन हमने क्लासरूम में ऑलरेडी किए हुए हैं, तो बेटा प्लीज जितने भी आपके क्वेश्चन हमने human evolution पे क्लास में लगाए हुए हैं, डीपीपी के अंदर, डीपीएस के अंदर क्वेश्चन लगाए हुए हैं, टेस्ट में जो क्वेश्चन दिए ना उनको एक बार आप रिवाइज कर लीजिएगा, ठीक है ना। ठीक, तो यहां पर हमारा जो है ये वाला हिस्सा जो है वो पूरा होता है ऑलमोस्ट। तो हमने क्या देखा, हमने आज जो है वो इस लेक्चर में हमने जो है वो human evolution पर बात किया। केवल मैंने पहले भी बेटा आपसे कहा है कि वाई दिस फोर्थ चैप्टर, क्योंकि एक से तीन क्वेश्चन पक्का आना है इसमें, और मैं कह रहा हूं आपसे कि इस बार आपको ट्वेंटी ट्वेंटी में आप एक्सपेक्ट कीजिए देर आर टू क्वेश्चन, क्या, और उसमें भी अब क्रम बिल्कुल याद रखिएगा आप, मैंने आपको बताया ना बेटा क्रम एकदम दिमाग में रहना चाहिए हमको यहाँ पे के, कि हमने देखा कि ड्रायोपिथेकस से, रामापिथेकस से, ऑस्ट्रेलोपिथेकस से, होमो हेवेलिस से आपका, होमो इरेक्टस से आपका, उसके बाद हमने कहा कि जो निएंडरथल है, इसके बाद फिर हमने कहा कि आपका जो है वो होमो सैपियंस है। तो बिल्कुल याद रखिए, याद रखिए बेटा होमो इरेक्टस के बाद जो डेवलपमेंट हुआ वो दो दिशाओं में हुआ, ठीक है। एक दिशा थी निएंडरथल की और एक थी सेपियंस की, ठीक है। तो हमारा जो डायरेक्ट पूर्वज है, हमारा जो डायरेक्ट पूर्वज है वो निएंडरथल नहीं है, हमारा डायरेक्ट पूर्वज जो है वो इरेक्टस है। इरेक्टस से निएंडरथल बने और इरेक्टस से जो है वो सेपियंस बने, ठीक है ना। चल, तो मुझे लगता है आज की क्लास में एक बार हमने कॉन्सेप्ट को ब्रश अप किया। देखो बेटा मैं कुछ नया तो पढ़ा नहीं सकता ना, मैं क्या पढ़ाऊंगा आपको बताइए, ठीक है। मैं केवल आपको एक नए तरीके से पुरानी चीजों को समझाने की कोशिश कर रहा हूं यहाँ पे, ठीक है। तो उम्मीद है आपको कॉन्कर सीरीज के इस लेक्चर में कई सारी चीजें ब्रश अप हुई होंगी, समझ में आएंगे, रिकॉल हुई होंगी, दोबारा से याद करने में आपको आसानी होगी उसमें। तो पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए और एग्जाम में फोड़ के आना। All the best.